कि हम नहा के पुजा क्यों करते हैं? आप कहलेंगे तो सिंपल अंसर है, नहा के इसलिए पुजा करते हैं क्योंकि ये हमारे धरम में हैं। गलत पहमी, मिस्कंसेप्शन, चेंड कर देता हूं। हमारे धरम में कहीं भी आप पढ़िए शास्तर में सिरफ वेद के मंतर, वेद की रिचाएं, संध्या और गाहित्री मंतर, सिरफ तीन चीजें आपको नहा धो के जनेवु पहन के करनी चाहिए। नमस्कार दोफ्तो आज हम वेलनस सिरिज में बात कर रहे हैं कि हम नहा के पूझा क्यों करते हैं। आप कहलें कि तो सिंपल अंसर है नहा के इसलिए पूझा करते हैं क्योंकि ये हमारे धरम में हैं। तो आज मैं आपकी ये घलत पहमी, मिस्कंसेप्शन चेल कर देता हूँ, हमारे धर्म में कहीं भी आप पढ़िए शाष्टर में सिरफ वेद के मंतर, वेद की रिचाएं, संध्या और गाहित्री मंतर, सिरफ तीन चीजें आपको नहा धो के जनेवु पहन के करनी चाहिए। उसके इलावा, ओम नमो भगवते वास्देवाए, ओम नमे शिवाए, कोई शुमी, आप किसी भगवत गिता, भगवत में आप पढ़ेंगे भवान का नाम कहीं भी, किसी भी हाल में, कैसे भी आप ले सकते हो, कोई फरक नहीं है। तो फिर ये कंसेप्ट क्यों आगया है। कि कहां से एक कंसेप्ट आया है कि सिर्फ आपको नहा दोके कुझा करनी सी, बिना नहाय नहीं करनी सी। तो आप इस जर्णी को हम समझने की कोशिश करते हैं। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब लीकिया है, तो कर लीजिए, ताकि हम और आप जुड़े रहेंगे। अब हम चलते हैं कि क्यों करते हैं। तो नहा दोके एक हमारा ट्रडिशन बन गया है। इसलिए हमने वो करनी शुरू कर दें। कि हम नहा के पूजा करेंगे। लिकिन ट्रडिशन बना कैसे हैं। तो जब आप बातरूम में जाते हों। तो आप मेरा औरा का वेडियो देखेगा। उसमें मैंने डिटेल दिया है औरा क्या होती है। आपकी औरा ओपन होती है। और आपको लोग अनर्जी लेवल है। क्योंकि वहाँ पे आप अपनी टॉक्सिन जो भी शराप शरीव का टॉक्सिन है। जो भी इशूद हैं साफ सफाय मही करते हैं। आपका अनर्जी लेवल लोग हो जाता है। और इसी वज़े से अगर आप देखेंगे। जो लोग डिप्रेसिव हैं। जिनको डिप्रेशन है। वो जादातर बात्रूम में आपको बैठे रहेंगे। गंटा-गंटा बैठे रहेंगे। वही क्राई करते रहेंगे। आप कहेंगे यह क्या हो रहा है। बाहर में आएंगे। और उस तो फिल्म स्टार की डेथ भी बातरों में हुए। और उनको बाद में डिप्रेशन बताया गया। तो डिप्रेशन में यूजली हम लो अनर्जी लेवल में जाते हैं। जैसे पानी का फ्लो उपर से नीचे जाता है। आपका वहा अनर्जी लेवल जाता है। एरिये का कम है तो फ्लो कर रहा है। और यह मशीन आगी हैं बायटोंस हैं। आपका पूजा करने चलेगे। आप सीधे ओफिस भी जा सकते हैं। तो जैसे ही आप फूजा करने गए। वह एरिया आपका सबसे हाई पावर होता है। क्योंकि वहाँ पे आपके विचार पोस्टिव होती है। आपकी थौट पोस्टिव होती है। आपके एक्सपेक्टेशन पोस्टिव होती है। और जो इनवर्सल अनर्जी है वो तो ही। तो आप जब वहाँ गए तो आप इमिजेटली वो अनर्जी को ग्रास परने लग होगी। और इसका कोई एक्जामपल है। जब आपको बहुत ज़ादा अनर्जी एक्टम मिलती है। लो से। तो आप कभी भी। इसका बहुत प्रैक्टिकल एक्जामपल है। आप करके देखेगा। जब आप पूजा की थाली को गुमाते हैं ऐसे। ठीक है। जब भी आप पूजा की थाली को गुमाते हैं। इमानदारे से बात करिए। कि आपका ध्यान उस भवान में होता है। आपको सारे काम याद आ जाएंगे। सारे संसार के। मुझे उससे पैसा लेना है। वो बिजनिस देखना है। मेरे को फलानी बात करनी है, कोई रिलेशन्शिप है, कुछ भी है, anything। क्योंकि बहुत सारे इनर्जी आपके अंदर आ रही है। उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो। तो आपका अनर्जी लेवल लो था, वहां से अनर्जी लेवल हाई हो गया। एवरेज में वह बरावर हो गया। तो जब आप घर से निकले, तो आप नॉर्मल अनर्जी लेवल के साथ निकले, उसके बार आपकी प्रफार्मेंस अच्छे देगे। अगर लो अनर्जी में निकल गए, तो बड़ा डिप्रेसिव फील करेंगे। और कई बार हम जाते हैं दोस्तों के पास, वह यां नॉर्ट फिलिंग वैल, बहुत दिक्कत है यार। और अगर आप हाई अनर्जी में भी निकल गए, तो भी प्रॉलम है। सीरी बुजा कर लिए आपने और निकल गए, क्योंकि हाई प्रॉलम में आप इंपल्सिव डिसीजन करने लगोगे। माइंड उस अनर्जी को तुर्णत रिलीज करना चाहेगा, क्योंकि इस बहुत इंडेलिजेंट मशीन है। वो बुरी बॉड़ी को मेंटेन करके चलता है, उसी अनर्जी पे कम न जाता है। तो अब आप यह क्लियर आपको एक्स्पेरिमेंट के तोर पे मैं दे रहा हूँ, आज आप कर सकते हैं और आप याद भी कर सकते हैं कि जितनी बार आप पूजा की धाली गुवाते हैं, आपका ध्यान उस पूजा में कितना होता है। दस परसेंट, बीस परसेंट, पचास परसेंट, प्लीज कमेंड बॉक्स में डालीए मुझे, बताइए ज़रूर। और उसी हिजाब से आप देख लीजिए कि आपका टाइम बात्रूम में कितना होता है। आप बताइए हमें वीडियो कैसा लागा, मेरे खल आपको यह समझ आ गया होगा कि हम नहा के पूजा क्यों करते हैं। ऐसी छोटोटी वैलन सेरीज हम लगातार आपके साथ शेयर करेंगे। अगर यह वीडियो अच्छा लगाओ, प्लीज लाइक करें, सस्प्राइब करें और शेयर करें और जोड़े रहे हमारे चैनल से। जल्दी मुलागात होगी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।